नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अंजना चौहान दोस्तों आज मैं बताने जा रहे हूं बालों के लिए दो चीज बताऊंगी एक आउले से बताऊंगी और एक पॉडर बताऊंगी आप इसको एक वीक करके देखिए मतलब 15 दिन ही कर लिजे दोनों चीजों को आप देखेंगे बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा दोस्तों यह आउला है इसमें बहुत सारा बिटामिन सी बहुत सारा बिटामिन सी पायाता है दुनिया की कोई भी बिटामिन सी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा प्लीज पांच चे आउला ले लिजे इसमें बहुत बिटामिन सी होता है कैल्सियम होता है पोटेसियम होता है आईरन होता है और तीन से चार खजूर ले लिजे खजूर भी बहुत जादा ताकतवर होता है जब सरीर कमजोर होता है तब भी बाल बहुत जादा ज़रते हैं आउला से मीठा होता है यह बहुत खटा होता है इसलिए इसको अराम से पिया जा सके अब आपको लेना है गुड ठीक है अब जो आउला आप काटे हुए थे उस आउले को मिक्सी के जाल में डाल दीजेगा और जो दूसरी चीज में बताऊंगी न उसको पूरी बीडियो देखेगा दो दोस्तों बिस्वास करें इस समय आउला आ रहा है आउला लेकर आईए तीन आउला डेली चकुस इसे छोटाटा काट लीजेए उसको मिक्सी के जार में डालिए गुर डालिए और पी लीजेए मतलब यकीन माने दोस्तों आप सोचते हैं कि मैं बालो में क्या लगाऊं मैं मैं ऐसा क्या करूँ प्याज लगाऊं कि मेथी लगाऊं वो सब काम करता है अपनी जगे लेकिन उससे डबल तरीके से काम करेगा ये आपका जो जूस है आउला का जूस ये मेरा खुद का इस्पीरियंस है क्या कमाल के इस्पीरियंस है दोस्तों मुझे विश्वास नहीं ह रहा है आपसे बताते हुए आप यकीन मानेंगे ही नहीं कि मैंने एक हपता ये जूस पिया इतना स्वादिष्ट इतना स्वादिष्ट कि मतलब मुसम्मी का जूस भी इसके आगे एकदम फेल है अनार का जूस फेल है दोस्तों ये इतना सरीर पूरी सरीर का काया कल्प कर द पिग्मेंटेसन जिसको ज्जाई हो गई है लोग कहते क्या क्रीम लगाऊं यह पीजी एक हपते के अंदर आपके देखेंगे चेहरे में एक नूर सा दिखने लगेगा लोग पूछेंगे आप क्या ही पी रहे हो जो आगे चीज बताने जा रही हूं ऐसी वीडियो तो आपने सायद ही देखी होगी बालों के लिए चेहरे के लिए और हर चीज के लिए देखिए क्या बढ़या जूस निकल गया है और जब आप सिप सिप करके पिएंगे ना तो इतना मज़ा आएगा सुकून मिलेगा कि मतलब एक हिल्दी चीज आपके सरीर में जा रही है ऐसी चीज जा रही है कि जो मतलब पूरे सरीर का काया कल पकरके रख देगी यह मैं आपको यकीन दिलाती हूँ इसको सेयर करिएगा वीडियो जादा जादा लोगों तक सेयर करिएगा दोस्तों और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा और अपना अक्सिडेंट पाएजाते हैं यह आपका वेट भी लॉस करेगा ब्लेड सुगर लेबर को भी कंट्रोल रखेगा तोचा को स्वस्त रखेगा जवानी में भी जवान रखेगा और बुढ़ापे में भी आपको यह जवान रखने वाला है यह आज के जो रेमेडी है पूरी शरीर में जान डाल देने वाला है जान तो होती है पर जीने का तरीका एकदम अलग-अलग होता है ना वो कर देगा ये कि आपके सारे सरीर के फंक्सन को सही रखेगा ये है वाटर मेलन इसमें ओमेगा 3 फैटी एशिट बहुत ज़्यादा पाए जाता है और इसमें प्रोटेशियन पाए जाता है इसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा पाए जाता है दोस्तों इसलिए ऐसी जो सीट होती है एक बार अगर आप मगा लेते हैं उसका पौडर बना के खाईए या तो इनको भून करके रख लीजिए इनको ऐसे भी आप भून करके खा सकते कच्चा मत खाईएगा क्योंकि कच्चा खाएंगे तो आपको ये गैस बनाएगी ठीक है जितने सीट में आपको दिखाने जारे हैं और इसमें क्या क्या पढ़ते हैं दोस्तों ये सारे चीजें आपके पूरे सरीर के लिए वर्दान का काम करेगा दो चीजे हो चुकी है तीसरी चीज में इसमें क्या लेने जारे हैं दोस्तों तीसरी चीज भी बहुत ही पावरफुल चीज है दोस्तों तीसरी चीज है सनफ्लावर का सीड विटामिन E पायाता है विटामिन C पायाता है कि इसे आप भून करके जरूर क्योंकि इसे बिटामिन बी 1 प्रोटीन कॉपर ओमेगा-3 फाइवर और यह डायबरटीज को बहुत जादा कंट्रोर रखती है अगर अगर ऐसा पौडर खाते नहीं दोस्तों आप सोच रहें कि इस तरह पे कितना ज्यादा लोगों को diabetes होती चली जा रही है आप किसी से पूछिए का ऐसा powder किसी ने खाया तो diabetes के पहले नहीं खाया होगा अगर आप इसको powder खाने लगेंगे न तो कोई बिमारी नहीं होगी बिमारी अगर जरा सभी कोई बिमारी लग जाएगी तो कोई बिमारी हड़ियों का जैसे है ना कट कट के आवाद आने लगती है बुरहापा आने लगता है बिल्कुल जैसे लगता सरीर में कोई सकती रही है आप से छोटी सी रिक्वेस्ट है हाज जोड़ करके कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब प्लीज जरूर करतीजेगा वीडियो को जादस जादा लोगों तक सेयर करेगा मैंने जो फ्लैक सीट है लिया है आधा किलो ठीक है आधा किलो लिया है मैंने फ्लैक सीट मैं जो आपको दिखाई हूँ अभी मैं इसको भी मिलाओंगी क्योंकि यह पाउडर नहीं यह मेरी जान है खरबूजे का कुछ बीज लेनी उट क्योंकि बहुत ठंडा होता है खरबूजे के बीज में बहुत सारे प्रोटीन जो सारी सीडे हैं यह बहुत जादा ठंडी होती है तो जब आपका सरदर्ध होता है तो वह भी होना बिल्कुल बंद हो जाएगा और कि एक पौडर और कितनी चीजों कर लिए फैदा करेगा जब चट चट की आवाज आने लगे तो आप सोच दीजेगा कि यह भुनगया ज़्यादा काला नहीं करना है ने तो इसके निट्रिशन्स जो है वो खत्म नहीं होने चाहिए अभी देखेगा इसमें और कितने पावरफुल चीज में डालने जा रही है कि मतलब आप खुदी लग जाएगा कि हाँ इन सब चीजों में दम है अभी फली के दाने में इतना ज़्यादा प्रोटीन होता है कैलशियम होता है विटामिन C होता है कि यह आपके बालों के लेकि मुठी भर हर इंसान खा सकता है सुबही का नास्ता आपका यही होना चाहिए माखाना और मूफली नास्ता पराठा पूरी कभी भी मत खाएं ठीक है यह दोस्तों करी पत्ता करी पत्ता वेट लॉस के लिए राम बांट साबित हो सकता है क्योंकि दस गिलास दूद में जतना कैलसियम नहीं पायाता है उत्मा कैलसियम पायाता है आपके करी पत्ता में ठीक इसमें बहुत सारे बीटामिन इस पायाते हैं और यह तो सबसे सहजन जिसको मोरिंगा भी बोलते इतनी पावरफुल चीज है ना दोस्तों साथ दिन यह पावडर खा लीजे ना जो इस यकीन नहीं मान सकती कि आपका मुटापा बढ़ा हुआ फैट नहीं कम होगा अब सहजन की पत्ती को भी हलकस देखे मतब चाही में सुखा लिया था पंके में बहुत जल्दी जल्दी वीडियो बना रही बड़ी हो जाएगी सारी चीजों को भून लिया है करी पत्ता गीला प्लीज मैजिकल और पढ़ने वाली है बीडियो पूरा देखेंगा दोस्तों और प्लीज दोस्तों इसको शेल जरू करेगा एक पाउडर नजनी कितने बीमारियों पर यह पारी पढ़ेगा मोटापा तो कंटोल आपका करेगा ही करेगा हंडेड वन पर्षंट करेगा क्यो आपके बाल जड़ते हैं आपको जाईया होती हैं यह सारी कमी पूरा करेगा आउला पौडर को उसके बाद आप लिजड़ देखके हरार जाएंगे इससे बालों बाल भी आपके अच्छे हो जाएंगे इसकिन भी आपके अच्छे हो जाएंगे भाई आउला पौडर है समय कि इस पाउडर में इसकी met a house कर दिजेगा कि पाउंच साल के बच्चे को भी यह थी जांगा ए से दोनों चीजा थोड़ी थोडि से गरम होती है पर आप आने के बाद कुपानी के क्वॉणटाइटी बढ़हना पड़ेगा पानी तवाट जाधा कर दीजेगा क्योंकि य नालो के वांलो कि इन। अंह हुआ है न लगउने हुआ है , लौिक इन।